Hi everyone, welcome to abhimanu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. एक ऐसी सीरीज जहां पे हम लोग current affairs को डिस्कस करते हैं बहुत ही प्रिसाइज तरीके से, बहुत ही to the point तरीके से फॉर your prelim examination. आज की जो हमारी वीडियो है that is on Telecom Regulatory Authority of India, TRAI है ना, जो कि आपके मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के अंडर आती है, एक बॉडी है। उसने एक चीज प्रपोज करी है कि there should be a different rating system for digital connectivity in infrastructures, है ना। फॉर एग्जांपल हमारे पास एनबीसी है, एनबीसी 2016 नेशनल बिल्डिंग कोड। तो ये बोल रहे हैं कि उस बिल्डिंग कोड के अंदर हमें डिजिटल कनेक्टिविटी की भी रेटिंग जो है उसके अंदर डालनी चाहिए और ट्राई जो है इसके ऊपर आ, काम कर रहा है। और एक कंसल्टेशन पेपर भी इसके ऊपर निकला था, जिसके बाद में ये जो नई वाली गाइडलाइंस हैं, ये जो है नए वाले क्राइटेरिया बहुत जल्दी आने वाले हैं। क्या है वो एग्जैक्टली, किस प्रिंसिपल के ऊपर है, क्या वो पकड़ने वाले हैं, वो हम इस वीडियो के अंदर आज ही देख लेंगे, ताकि इनकेस अगर आपको कोई सवाल आता है यूपीएससी के अंदर इससे अराउंड, तो you should be able to mark it correct, है ना। इनकेस डायरेक्ट नहीं भी आया तो आप मेंस के अंदर इसको किसी तरीके से यूज कर सकते हैं, because there are certain things जो मिनिस्ट्री ने खुद ही कही है, which are worthy of noting down and writing in form of answer, चाहे आपके एसे के अंदर हो। देर आर सर्टेन लाइन्स जो आप उसको जो है डायरेक्टली आप यूज कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले एक मिनिस्ट्री की स्टेटमेंट आई है, वहां शुरू करते हैं हम। The exponential growth in digitization during the last decade has revolutionized the world, impacting everything from economy, innovation, science and education to health, sustainability, governance and lifestyles, है ना। तो वो बोल रहा है कि डिजिटाइजेशन के बाद में सारी चीजों के ऊपर इंपैक्ट आया है। TRAI undertook the process of consultation on suo motu basis, मतलब खुद ब खुद suo motu basis, to provide a framework for the establishment of an ecosystem wherein digital connectivity infrastructure, by the way digital connectivity infrastructure को हम डीसीआई भी कहते हैं, राइट। तो ये भी आपका एक सवाल जो है प्रोबेबली यूपीएससी तो नहीं पूछेगा इसको, लेकिन स्टेट एग्जाम अगर आप दे रहे हो तो वहां पे ये डीसीआई स्टैंड्स फॉर, इसके कुछ आ सकता है। DCI is digital connectivity infrastructure, है ना। Become part of all development activities. TRAI issued a consultation paper on rating of buildings और एरियाज फॉर डिजिटल कनेक्टिविटी। देखिए अब ये भी एक सवाल आ सकता है, यूपीएससी तो खैर नहीं पूछेगा कि ये पेपर किसने लिखा था या ये which of the following body is associated with the paper और with the report rating of buildings और एरियाज फॉर डिजिटल कनेक्टिविटी, है ना। तो जस्ट इन केस अगर स्टेट्स में अगर इसका सवाल आपको देखने को मिल सकता है तो ये भी एक सवाल है which is इसका आंसर बनेगा TRAI.
है ना। चलिए हम सीधा चलते हैं आगे कि what is the proposed recommendation, ठीक है, क्या बोल रहा है ट्राई इसके अंदर। It recommended amending building bylaws and NBC National Building Code to enable digital connectivity infrastructure in buildings. इसमें आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा इस चीज को समझते हैं कि है क्या DCI, digital connectivity infrastructure. For example, अगर आप एक नई, आपका कोई स्टार्टअप है, आप कोई ऐसी बिल्डिंग ढूंढ रहे हैं यार जहाँ पे ना वाईफाई की रेंज अच्छी आए, जो राउटर्स लगे हैं वो अच्छे हों, फाइबर ऑप्टिक्स पहले ही डले हों कि आपको तोड़फोड़ ना करनी पड़े, हर अगर कहीं पे है तो हर जगह पे प्लग के पॉइंट्स हों, आपके लैन केबल के पॉइंट्स हों जो फाइबर ऑप्टिक्स से एनेबल्ड हों बैक साइड पे, है ना। तो इस चीज़ की कोई रेटिंग अभी तक है नहीं है। हमारे पास फायर हजार्ड की रेटिंग रहती है, ओवरऑल हमारी बिल्डिंग की एंट्री एग्जिट कितनी, एवरीथिंग इज कोडिफाइड। इस चीज़ की रेटिंग हमारे पास नहीं है अभी तक, है ना, कि ये कनेक्ट होगा कैसे, है ना। तो वो चीज़ें तो ये आपको बोथ वेज हेल्प करती है। For example if you are looking for a building जहाँ पे कनेक्टिविटी हाई चाहिए होती है तो you can look for rating कि यार किसकी रेटिंग ज़्यादा अच्छी है, है ना, तो उस बिल्डिंग के अंदर आप अपना जो है बिजनेस आप उस हिसाब से वहाँ पे सेटल कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पे ये है कि आपको बिल्कुल ही नहीं चाहिए और आपको सस्ती बिल्डिंग चाहिए, है ना, जहाँ पे डिजिटल कनेक्टिविटी आपको लेना देना ही नहीं है, तो यू कैन गो फॉर कि लो डीसीआई वाली बिल्डिंग है ना, तो you will be able to choose better. आपकी जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है इट विल बी रिफाइंड इसके बाद में। ऑल्सो इसका एक और फायदा आपको क्या देखने को मिलेगा कि अगर डीसीआई की रेटिंग शुरू हो जाए कि जो बिल्डिंग्स हैं वो इस हिसाब से बननी शुरू हो जाएंगी, एक नए स्टैंडर्ड्स यहाँ पे सेट हो जाएंगे इसके बाद में। थोड़ा देखते हैं आगे। This would include installation of fibre optics, fibre optic cables, WiFi access, access points and other necessary equipment. फटाफट लिंक नीचे कमेंट्स के अंदर आप मुझे बताइए फाइबर ऑप्टिक केबल जो है वो साइंस के फिजिक्स से कौन से प्रिंसिपल के ऊपर जो है वो काम करती है। वह एक सिंगल उसमें आंसर होना चाहिए, ये पूरा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन मत करना, तो I need the name of the concept. आगे देखते हैं, maintenance and upgrading of this digital connectivity infrastructure should be included in the builder buyer agreement, है ना। ये भी रिकमेंड कर रहे हैं वो बिल्डर बायर एग्रीमेंट के अंदर कि आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अप टू डेट रहना चाहिए। It recommended mandatory rating of buildings for DCI, digital connectivity. This rating system will apply to buildings of public importance such as airports, train station, malls, special economic zones and other critical infrastructure. When we say other critical infrastructure, तो इसमें ऑलमोस्ट जो है आपके सब कुछ इंक्लूड हो जाता है, जैसे कि हॉस्पिटल्स वगैरह भी, है ना, जो भी आपके कंट्री के लिए क्रिटिकल हैं, जो कि होने ही चाहिए, जिनके बिना कंट्री ढंग से काम नहीं कर सकती।
Future benefits from these recommendation. The TRAI recommendation is a step in the right direction towards achieving the goal of Digital India. ठीक है जी, ये it is in line with Digital India. हम डिजिटल इंडिया प्रमोट कर रहे हैं, पर हमारी बिल्डिंग्स के हमने कोड अभी तक दिए नहीं है। This will improve the quality of life for people and also contribute to country's economic growth. Rating system will help. ये देखिए सारा मेंस का है वैसे मोस्टली, पर let's have a read anyway. Rating system will help identify the level of digital connectivity in the building and will provide a benchmark for future upgrades and improvement, जो हम पहले बात कर रहे थे अभी। It will have a significant impact on the way people live and work. नए स्टैंडर्ड्स आएंगे, नई इनोवेशन होगी, तो आपका लाइफस्टाइल भी चेंज होगा, वो भी बेटर होगा, है ना, according to the TRAI. The incorporation of, uh, digital infrastructure in buildings will ensure that people can access high-speed internet and other digital services from their homes and workplaces. With the increased availability of digital services, businesses will be able to expand their reach and engage with customers more effectively. It will create job opportunities for young professionals to become DCI. ये वाला पॉइंट, ये वाले पॉइंट्स यहाँ पे इंक्लूड करने का मकसद ये है कि आपको सोचना आए कि यार चीज़ ये हो रही है, इसके इम्पैक्ट कितने हो सकते हैं, राइट। तो जब हम क्लास में इस, इस टाइप के टॉपिक को बात करते हैं तो हम वहाँ पे एक डिस्कशन ज़रूर छेड़ते हैं स्टार्टिंग में, ताकि, अ, जो ब्रेनस्टॉर्मिंग है वो हो, आपके नए न्यूरल कनेक्शन जो है वो दिमाग में बने और आप बेटर तरीके से फॉर्मुलेट कर पाएँ। अदरवाइज अगर कोई ऐसा टॉपिक हो जिसके बारे में आपको कुछ भी ना पता हो, अगर हल्का सा हिंट लग जाए तब भी आप ये सब चीज़ें जो हैं you should be able to get it out from there, है ना, और आप उस-, उसके you should be able to write it down. तो एक बार ये देखते हैं, then I will tell you about the course which is already going on. It will create job opportunities for young professionals to become DCI professionals and be a part of the design, deployment and evaluation of DCI, है ना। This is the course which I was telling, telling you about. It is for pre and mains both, है ना। Uh, it is available in both offline and online format. You get three things in this. Number one, you get a class which happens on every Saturday and every Monday. And second, you get weekly PDFs जिसके अंदर आपका पूरे हफ्ते का क्यूरेटेड कंटेंट आपके पास आता है। बहुत पतली सी वो पीडीएफ, बहुत कम पेजेस की पीडीएफ जिसके अंदर To The Point तरीके से बहुत छांट के आपके पास में जो है मटेरियल आएगा, जिसके अंदर आप उसको पढ़ोगे और आपका जो है करंट अफेयर पिछले हफ्ते का पूरा डन हो जाता है। These two things are more than enough for your current affairs preparation. Number three thing, you get weekly tests. तो ये दोनों चीजें जो है आपकी फोर्टिफाई हो जाती है in your weekly test and then you are good to go. So check it out. Also you get a 7 days free trial for this.
Link is in the description, please check it out. आप एक बार लगाइए क्लास, आइए कुछ क्लासेस में, है ना, अच्छा लगे तो जरूर कंटिन्यू कीजिए उसको। साथ साथ में जो इसका स्टैटिक टॉपिक है एक्टिवेट हुआ है ट्राई के साथ में, that is NBC national building code, है ना। तो इसको भी आप एक बार जरूर नजर मारिएगा। मैं थोड़ा सा ब्रीफ में बता देता हूँ कि एनबीसी एक कॉम्प्रिहेंसिव बिल्डिंग कोड है जो कि बताता है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज को रेगुलेट करता है, है ना, किस तरीके से बिल्डिंग्स बननी चाहिए, बेसिक स्टैंडर्ड्स जो हैं वहां पे उस हिसाब से आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं इस एक्ट के थ्रू। आगे चलते हैं। द कोड ये पहली बार कब पब्लिश हुआ था? It was first published in 1970 at the instance of Planning Commission and then first revised in 1983. Again something factual. Thereafter three major amendments were issued to the 1983 version, two in 1987, then third in 1997. Again something factual. UPSC जो है इसको डायरेक्टली आपको पूछ सकता है, अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी ये इसके ऊपर अगर आ सकता है तो। So you may take the screenshot और pause the video right now and take notes of it. तो ये आप लिख सकते हैं वहां पे। और साथ में ये जो कोड है that it is given by BIS, Bureau of India Standards. आगे देखते हैं ट्राई के बारे में, थोड़ा सा स्टैटिक पोर्शन ट्राई का भी देख लेते हैं। ट्राई के अंदर दो चीजें इंपॉर्टेंट है जिसके लिए मैंने ये स्लाइड आपके लिए डाली है। लीगल बैकिंग क्या है? ट्राई जो है it was established by Telecom Regulatory Authority of India, TRAI Act 1997। Probably अभी जितने आप लोग तैयारी कर रहे होंगे उनमें से कई इस एज ग्रुप के होंगे 1997, तो ट्राई भी आपके जितना ही है, है ना। तो आप जस्ट अ थिंग टू रिमेंबर, है ना, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इसके आसपास है तो थोड़ा सा रिलेट करके आप याद रख सकते हैं कि यार date of year, birth of year. चलिए, what is the composition of TRAI? Members consist of a chairperson, two whole time members and two part time members, of which all of which are appointed by the government of India. ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू अपॉइंटेड होते हैं ये। The chairman and other person shall hold their office for a term of 3 years, ठीक है, और till the age of 65 years whichever is earlier, है ना। 3 साल का टेन्योर है या फिर 65 इयर्स ऑफ एज है, जो भी पहले खत्म हो जाए आप उसके बाद में आपका टेन्योर जो है वो खत्म हो जाएगा। इसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, that is the recommendation of TRAI are not binding. ठीक है, तो अगर ट्राई कुछ रिकमेंड करता है तो it is not binding on the government of India, तो वो मान सकती है या खारिज कर सकती है, मॉडिफाई करने को बोल सकती है। Government of India is government of India, वो इस केस में जो है वो कुछ भी कर सकती है, right. All right, so this was today's topic. इसके अंदर जो प्रीलिम के अंदर आपके सवाल आएंगे, either it can be direct और इनडायरेक्ट, एनबीसी के थ्रू जब जो है नेशनल बिल्डिंग कोड उसके थ्रू आपके सवाल आ सकते हैं, है ना। तो आप ज़रूर उसको ज़रूर एक बारी पढ़िएगा, नोट्स अगर आपने बनाया तो revise them regularly. And thanks for watching. My name is Rohit Garcha and this is Abhimanyu IAS.